कुंडगाउ जीले की फरस गाउ थाना छेतर में रहने वाली पीडिता को शादी का छांसा देकर बलातकार करने वह पीडिता का असलील फोटो शोसल मेडिया पर वाइरल करने वाले आरोपी को पुलिस ने उडिसा से गिरफतार किया है और न्याईक जाज के लिए रिमान पर जेल फेज दिया है फरस गाउ थाना से मिली जानकारी के अनुसार फरस गाउ थाने में आकर रिपोर्ट दर्च कराया कि इसकी नाबालिक लड़की है जिसका असलील फोटो वाइरल होने पर गांवालों ने प्रार्थी को बताया तब प्रार्थी ने अपनी लड़की से फोटो खीचा था और किसी को बताने पर चांट से मानने की धमकी देता था उसके बाद कई बार आकर डरा धमका कर सारीरिक संबन बनाया और कुछ दिन बात खीची हुई असलील फोटो को इंस्टाग्राम में डाल कर वाइरल कर दिया ठाना प्रभारी नरेश साहू ने बता अधिने में प्रार्थी रिपोर्ट दर्ज कराया कि उसके बेटी के साथ उडिशा निमासी रोहित मिश्तिर द्वारा गलत काम किया गया तता असलील फोटो वगरा सोचल मीडिया पर अफलोड कर दिया गया जिस पर आपरात पंजीबत किया गया विवेशन में लिया गया इसी दवरान विशन करम में आरोपी की पतव साधी लगादा की जा रही थी तो दो महीने से फरार था सुचना मिली की उमर कोट में वो कहीं आरोपी घूम रहा है टीम भेजी गई जिसे वहां हिरासत मिलने कर पूस दाज किया गया गटना सुईकार किया जिसे थाना लाकर तो ने एक रिमार पर भेजा जा रहा है करवाय भी जाई है